Okay dear, welcome to Make My Career Institute. और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ लेक्चर नंबर थ्री। आपने इससे पहले बेसिक फंडामेंटल कॉन्सेप्ट जो surveying के थे, surveying क्या है, कैसे surveying डेफिनेशंस का यूज़ है, वो आपने समझा है। और I hope कि अब जो ये लेक्चर स्टार्ट हो रहा है, अब आप कहीं ना कहीं surveying में उतर रहे हैं, ठीक है ना। तो पहला जो लेक्चर ये जो था लेक्चर नंबर वन और लेक्चर नंबर टू, उसको बहुत ध्यान से करिएगा क्योंकि वो बहुत बेसिक डेफिनेशन कॉन्सेप्ट है। अब लेक्चर नंबर थ्री में जो आपको लेके आया हूं मैं, वो है लेक्चर नंबर थ्री में क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वे। क्या है? क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वे। अब सर्वे का वर्गीकरण जो किया गया है वो कितने आधार पे किया गया है, किस आधार पे किया गया है, कितने तरह के होते हैं, ये आपको इस टॉपिक में बताने वाला हूँ। और ये ध्यान दीजिएगा, अगर आप जेई और एई की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डेफिनेटली है कि इस लेक्चर से आपको कभी ना कभी किसी ना किसी एग्जाम में एक ऑब्जेक्टिव जरूर मिलेगा। मतलब ये टॉपिक जो है, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है ऑब्जेक्टिव के रिगार्डिंग। यहाँ पर क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वे से हमेशा ऑब्जेक्टिव आते हैं, हमेशा। मतलब आप प्रीवियस ईयर देखेंगे तो डेफिनेटली आपको क्लासिफिकेशन से सर्वे मिले हैं। हालांकि जो क्वेश्चंस होते हैं वो सिंपल होते हैं, लेकिन कंफ्यूजन वाले होते हैं, ये ध्यान दीजिएगा। अगर आपने सही से क्लियर नहीं किया तो आपको कहीं ना कहीं गलती करके भी आते हैं। और होता भी है ना कि जो सवाल बहुत सिंपल होता है, गलतियां वही होती हैं। अगर कोई स्टूडेंट अपने एग्जाम में एग्जाम देने जा रहा है, अगर वो उसे जो आता है वो गलतियां करके ना आए तो स्कोर कहीं ना कहीं अच्छा होता है। होता क्या है कि जो आता है वही गलती करके आते हैं। तो ध्यान से आज स्टार्ट करेंगे हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वे। तो देखिए, इस सर्वे की बात करें हम लोग तो सर्वे क्या है कि आपको सर्वेक्षण करना है, आपको अपनी साइट का लोकेशन फाइंड आउट करनी है, लोकेशन की अवेलेबिलिटी देखनी है कि उपलब्ध ज़मीन कितनी है, ज़मीन है तो है कैसी, क्या वहाँ निर्माण हो सकता है कि नहीं हो सकता, कि वहाँ पर जो आप कंस्ट्रक्शन करने वाले हैं क्या वो फीजिबल है, इकोनॉमिकल है कि नहीं है। ये सारी चीज़ फाइंड आउट करनी पड़ती है। ऐसा नहीं होता कि आप पहुँचे और आपने सीधे खड़े हुए बिल्डिंग शुरू कर दी, है ना। आप ऐसा नहीं करते। आप सबसे पहले सर्वे करते हैं, सर्वे करके आप फाइंड आउट करते हैं डेटा, डेटा के रिगार्डिंग कि वो दूरी कितनी है, एंगल कितना है, डिप्रेशन कितना है, एलिवेशन कितना, हाइट कितनी है, और वो इकोनॉमिकल है कि नहीं है, फिजिबल है कि नहीं है, ये सब चीज़ फाइंड आउट करना ही क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वे में आता है। तो क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वे अगर आप देखेंगे तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के आपको समझाए जाएंगे। कई जगह पे आपको कई किताबों में, कई बुक में अलग अलग तरीके से मिलेगा, लेकिन जो मैं आपके लिए लेके आया हूँ ये बहुत सिंपल है और ये इस क्लासिफिकेशन में आपके लिए पूरा सर्वे का सार छुपा हुआ है कि आपको सर्वे पढ़नी कैसे है। मतलब अगर क्लासिफिकेशन आपने पढ़ लिया तो आपको ये समझ में आएगा कि सर्वे को पढ़ना कैसे है।
सर्वे को हमें डिवाइड कैसे करना है, सेक्शन क्या होंगे, हमें वो देखते हैं। देखिए, सर्वे के जब हम लोग क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो पहला जो है आपका वो इंजीनियरिंग सर्वे, क्योंकि हम लोग यहाँ जो बात कर रहे हैं वो इंजीनियरिंग की है, सिविल इंजीनियरिंग की बात हो रही है। तो इंजीनियरिंग सर्वे जो है ये हमारा पहला क्लासिफिकेशन है कि हम इंजीनियरिंग सर्वे में क्या देखते हैं। इंजीनियरिंग सर्वे के अंतर्गत इसके अंदर जो चीज़ हमने डाली हुई है, जो होती हैं वो है कि आपको फाइंड आउट करना, जैसे कैनाल बना रहे हो, रेलवे बना रहे हो, या फिर रोड बन रही है आपकी, डैम बन रहा है, ब्रिज बन रहा है, पाइपलाइन बिछ रही है, तो ये जितने भी सारे प्रोजेक्ट होते हैं ये मेनली कैटेगरी किसके अंदर डाले गए हैं, इंजीनियरिंग के अंदर। जैसे कि कैनाल, रोड, है ना, रेलवे, ये जो जितने भी इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट होते हैं ये सब के सब किसमें आते हैं, इंजीनियरिंग सर्वे में, ठीक है। और डैम, बांध हो गया आपका, ब्रिज हो गया, पुल हो गया, ये सब चीज़ें किसमें आती हैं, इंजीनियरिंग सर्वे में। अगर ऑब्जेक्टिव आता है कि कैनाल का, रेलवे का, रोड का, डैम का, ब्रिज का, पाइपलाइन का, जितने भी इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट हैं these are under the engineering survey, ठीक है। अब इंजीनियरिंग सर्वे करते कैसे हैं ये मैं आगे बताऊंगा आपको। अब आता है जियोडेटिक सर्वे, सेकंड पार्ट क्या आपका जियोडेटिक सर्वे। जियोडेटिक सर्वे जो है एक ऐसा सर्वे है जिसमें हम लोग पृथ्वी जो है, हमारी अर्थ जो है, उसके सरफेस को कर्वेचर मानते हैं, कर्व मतलब कर्व्ड मानते हैं, ठीक है ना, जिसमें पृथ्वी के आकार में जो आपकी वक्रता होती है उसको हम लोग कंसीडर करते हैं। जियोडेटिक सर्वे की मेन बात यह है कि पृथ्वी के आकार को हम लोग कर्व्ड शेप, जो पृथ्वी का आकार मतलब पृथ्वी के जो अर्थ सरफेस है, पृथ्वी का जो शेप है, कर्व्ड सरफेस, सतह जो है पृथ्वी की सतह को हम लोग कर्व्ड सरफेस लेके चलते हैं, ठीक है ना। तो जियोडेटिक सर्वे एक बहुत बड़े एरिया के लिए किया जाता है, पहली बात तो ये है, मैं आगे बताऊंगा इसको, बहुत बड़े एरिया के लिए किया जाता है। दूसरी बात, इसमें पृथ्वी की सतह को कैसे मानते हैं हम लोग, कर्व्ड सरफेस, हाँ, कर्व्ड सरफेस मानते हैं पृथ्वी की सतह को। यहाँ पर जो एक्यूरेसी है, मतलब यहाँ पर जो आपको सटीकता की बात करते हैं, बहुत हाई होना चाहिए, बहुत हाई इसलिए क्योंकि ये बहुत एक्यूरेट होना चाहिए, एक्यूरेसी इसकी बहुत हाई होनी चाहिए। फिर हम लोग बात करते हैं प्लेन सर्वे को। प्लेन सर्वे में क्या होता है कि नाम से क्लियर है प्लेन, मतलब कि यहाँ पर पृथ्वी की सतह को हम लोग एक स्ट्रेट लाइन, एक प्लेन सतह मान चलते हैं, और ये हमेशा छोटे एरिया के लिए होता है, स्मॉल एरिया के लिए होता है। देखिए, अगर आप अपनी पेपर में कोई लाइन खींचेंगे तो हमेशा स्ट्रेट होगी, है ना, लेकिन वही लाइन आप अपने पेपर देखिए, जैसे फॉर एग्जांपल आपका ये पेपर है, पेपर आपने लाइन खींची ए पॉइंट और ये बी पॉइंट, तो ये हमेशा कैसे रहे, स्ट्रेट। लेकिन जब आप किसी बड़ी पृथ्वी पर आप लाइन खींचेंगे तो जाहिर सी बात है वो कैसी होगी, कर्व्ड होगी। यही बेसिक डिफरेंस है। जियोडेटिक में कर्व्ड लेते हैं और प्लेन सर्वे में हम लोग लेते हैं स्मॉल एरिया, ठीक है। अब प्लेन सर्वे करने के तरीके आप दो तरीके से इसको डिवाइड किया गया है। एक तो बेसिस ऑफ फ्रेमवर्क, उसका ढांचा कैसा है, मतलब आप जो सर्वे कर रहे हैं उसका ढांचा कैसा है उसके आधार पर, जो कि ट्रायंगुलेशन और आपका <clears throat> उसके बेस पर डिफाइन किया गया ट्रावर्सिंग के बेस पर। कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर रहे हैं, लाइक कंपास यूज़ कर रहे हैं आप, कौन सा आपने इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया, या आपने लेवल यूज़ किया, लेवल में आपका डम्पी लेवल हो गया, स्प्लिट लेवल हो गया, वाई लेवल हो गया, टिल्ट लेवल हो गया, लेवल कौन सा यूज़ कर रहे हैं आप, प्लेन टेबल यूज़ कर रहे हैं। ये सारे क्लासिफिकेशन इंस्ट्रूमेंट के बेस पर किए गए हैं, है ना। ऐसे बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट पढ़ेंगे आप। तो प्लेन सर्वे को इंस्ट्रूमेंट के बेस पर क्लासीफाई किया गया है कि किस किस बेस पर कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट आप यूज़ कर रहे हैं। फ्रेमवर्क के बेस पर कि आपका ट्रावर्सिंग है कि ट्रेंगुलेशन है, आगे बताऊंगा मैं आपको। अब यहाँ पे आता है मिसलेनियस सर्वे। मिसलेनियस सर्वे जो आपका है इसमें सभी तरह के आ जाते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि आप चांद चांद हो गया आपका, मून हो गया, अर्थ हो गई, सन हो गए, इनकी रोटेशन के बारे में बात कर रहे हैं, इनके मूवमेंट के बारे में बात कर रहे हैं, इनकी स्थिति पता कर रहे हैं कि पूर्णिमा कब होगी, अमावस्या कब होगी, फुल मून कब होगा, है ना, सोलर इक्लिप्स कब होगा, लूनर इक्लिप्स कब होगा, मतलब सूर्य ग्रहण कब होगा, चंद्र ग्रहण कब होगा, ये सब स्टडी करने के लिए आप यूज़ करते हैं एस्ट्रोनॉमिकल सर्वे, है ना। अगर आप चाहते हैं कि आप ज़मीन का बंटवारा करना चाहते हैं, आपके परिवार में ज़मीन बट रही है, आपके पिताजी की ज़मीन बट रही है दो भागों में, दादाजी की ज़मीन आपकी बट रही है, तो उस केस में ज़मीन की बंटवारा, प्रॉपर्टी का बंटवारा या अपने खेतों की बाउंड्री करवाना या ज़मीन खरीद फरोख्त करना, इन सब के लिए आप यूज़ करते हैं कैडेस्ट्रल सर्वे, है ना। जब आप नदियों के बारे में, झील के बारे में, पहाड़ के बारे में, इन सब के बारे में आप सर्वे करना चाहते हैं तो टोपोग्राफिकल सर्वे करते हैं। माइनिंग सर्वे होता है, मिलिट्री सर्वे होता है, जियोलॉजिकल सर्वे होता है। ये सारे सर्वे जो हैं किसमें आते हैं, मिसलेनियस में। विभिन्न विभिन्न प्रकार के जो हैं अलग अलग पर्पज, मतलब मिसलेनियस सर्वे जो है ये आप क्लासीफाई किया गया है on the basis of purpose. उद्देश्य क्या है आपका, आपका उद्देश्य अगर जो है उसके नाम पर उसको सर्वे डाल दिया गया है। तो आपने देखा कि क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वे, तो आपको ये समझ में आया कि एक तो हमें इंजीनियरिंग सर्वे की बेसिक जो पूरी ओवरऑल सर्वे है वो इंजीनियरिंग सर्वे ही है जिसमें हमें सब बनाना है। उसको करने के लिए आप दो तरह से, या तो जियोडेटिक या प्लेन सर्वे आप ले सकते हैं, ठीक है, तरीके हो सकते हैं करने के। और प्लेन सर्वे करना है तो इंस्ट्रूमेंट यूज़ करना ही पड़ेगा, तो हमें इन सारे इंस्ट्रूमेंट के बारे में स्टडी करनी पड़ेगी सर्वे में, और साथ साथ मिसलेनियस सर्वे के बारे में पता होना चाहिए। क्योंकि जो ऑब्जेक्टिव आता है डियर, जो एग्जाम में ऑब्जेक्टिव आते हैं वो ऑब्जेक्टिव मिसलेनियस सर्वे से बहुत ज़्यादा आते हैं, पर्पज के बेस पर सर्वे बहुत ज़्यादा आते हैं। तो हम लोग मूव करते हैं आगे की ओर। देखिए जब बात करते हैं हम लोग इंजीनियरिंग सर्वे की, तो इंजीनियरिंग सर्वे सिंपल सी बात है, कंस्ट्रक्शन करना, साइट को निर्माण करना। मैं बता चुका हूँ इससे पहले कि मान लीजिए एक कैनाल आप बनाना चाहते हैं, ये एग्जांपल दे रहा हूँ, ये मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ कैनाल का।
ठीक है, कैनाल का। तो मान लीजिए ये रिवर है आपकी, ये नदी है, यहाँ पर डैम बना हुआ है, यहाँ से आप नहर निकालते हैं और यहाँ कहीं खेतों में आपके पहुँचता है पानी। ये आपकी फील्ड, ये है खेत। तो नहर का मूवमेंट देखिए, पानी यहाँ से यहाँ पे आएगा, फिर मूवमेंट यहाँ जाएगा, फिर ऐसे आएगा पानी, फिर ऐसे मूव करेगा, ऐसे मूव करेगा, क्योंकि नहर तिरछी कैसे हो सकती है। तो आप ये देखना इंजीनियरिंग सर्वे में कि जो ये रिवर है, मान लीजिए ये रिवर गंगा है, ये गंगा रिवर है, और गंगा रिवर से जो नहर निकाली गई है, जो खेतों तक पहुंचने के लिए आपने जो रास्ता यूज़ किया है, जो ये रूट है आपका, जो ये रास्ता है, तो क्या पहली बार में आप ऐसा बना देंगे इसको? पहली बार में रूट फाइंड कर देंगे? नहीं कर देंगे। आप क्या करेंगे, सर्वे करेंगे कि कौन सा रास्ता सही होगा, दो तीन रास्ते फाइंड आउट करेंगे आप, उनमें से कौन इकोनॉमिकल है, आर्थिक तौर पे कौन सही है, कौन फीजिबल है, कौन ईजी है, है ना, किसमें पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, ये सारी चीज़ फाइंड आउट करना क्या होता है, इंजीनियरिंग सर्वे के अंतर्गत आता है। कि कोई भी निर्माण कर रहे हैं, जैसे कि कैनाल कर रहे हैं तो डैम से आपने पानी निकाला, डैम बना हुआ है, बांध है आपका ये, डैम से आपने रिवर है, यहाँ से पानी स्टोरेज होता है, यहाँ से पानी आया खेतों में जा रहा है, तो आपको देखना है कि जो ये रूट है, ये रूट कितना इकोनॉमिकल है। इकोनॉमिकल मतलब होता है आर्थिक तौर पे कितना सही है, फीजिबल कितना है, कितना काम करेगा ये, ठीक है। आपको देखना है कितना इजी रूट है, ऐसा ना बहुत कॉम्प्लिकेटेड रूट हो, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको पता करनी है। जैसे एग्जांपल के लिए आप जानते हैं कि केन रिवर लिंक प्रोजेक्ट, ये जो केन बेतवा प्रोजेक्ट चल रहा है, ये आजकल आप जानते हैं ये शायद इंडिया का पहला, इंडिया का फर्स्ट रिवर प्रोजेक्ट है, ये रिवर लिंक प्रोजेक्ट है, इंडिया का फर्स्ट रिवर लिंक प्रोजेक्ट है। लेकिन अभी तक ये पूरा नहीं हो पाया। पूरा क्यों नहीं हो पाया? क्योंकि इसमें इकोनॉमिकल, फीजिबल, इजी रूट, इन सब की प्रॉब्लम आ रही है, फाइंड आउट नहीं हो पा रहा है। कभी कभी स्टेट, जो आपके पता ही है, जो प्रोजेक्ट है आपका, ये एमपी और यूपी का प्रोजेक्ट है, तो इनमें पानी को लेके, बंटवारे को लेके दिक्कत आ रही है, इसको कितना पानी मिलेगा, ये सब चीज़ें। तो ये सारा जो काम करना होता है ये किसके अंदर आता है, इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट के अंतर्गत आता है। देखिए अब इंजीनियरिंग सर्वे को क्लासीफाई किया गया है तीन कैटेगरी में। अब इंजीनियरिंग सर्वे क्या होता है, तीन कैटेगरी में होता है। मतलब आप अगर कोई निर्माण करना चाहते हैं, रेलवे का, डैम का, रिवर का, ब्रिज का, किसी का भी, तो ये तीन कैटेगरी में डिवाइड है। पहला रिकॉन्सेनेंस सर्वे। रिकॉन्सेनेंस मतलब होता है, आप ध्यान दीजिएगा, इसका मतलब होता है टोह।
टोह लेना। मतलब ये जो रिकॉन्सेंस वर्ड है ना, रिकॉन्सेंस वर्ड जो है ये आर्मी के द्वारा यूज़ किया जाने वाला वर्ड है, सेना के द्वारा, सेना के द्वारा ये यूज़ किया जाने वाला वर्ड है, जिसका मतलब होता है टोह लेना, थाए लेना। टोह लेना मतलब किसी की जानकारी प्राप्त करना, कि हम जाओ उसकी थाए लेके आओ कि कितना मजबूत है, है ना, या कितना वो स्ट्रांग है, ये सब चीज़ें टोहे लेना या थाए लेना इसका वर्ड का मतलब होता है। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, सर्वे करने से पहले टोहे लेते हैं, मतलब थाए लेते हैं कि जहाँ हम बनाने वाले हैं आखिरकार वहाँ पर वो रूट कैसा होगा, वो कैसी चीज, जगह कैसी है, आखिर वो कितनी एलिवेशन में है, कितनी गहराई में है। तो आप क्या करते हैं, इसमें आप ड्रोन सर्वे करा लेते हैं, है ना, ड्रोन आप भेज देते हैं या फिर आप एक टीम भेज देते हैं, वो टीम जाती है, वो पूरा सर्वे करती है कि ये बहुत गड्ढे या नदी है, नाला है, ये सब कुछ एक मैप बना के आती है कि यहाँ पर ऐसे ऐसे लोकेशन है, ये टो लेना। तो रिकॉन्सिलेंस सर्वे के रिगार्डिंग जो ऑब्जेक्टिव आपके एग्जाम में आने वाले हैं उन पॉइंटों को मैंने यहाँ लिखा हुआ है, और बेहतर है कि आप उस पॉइंट को आप एक बार देख लें, क्योंकि ये पॉइंट आपको याद याद रखना है कि ये जो सर्वे है it is an extensive study of entire area. किसी भी क्षेत्र की बेहतरीन या संपूर्ण जो जानकारी प्राप्त करना होता है वो कहाँ से होता है, रिकॉन्सिलेंस सर्वे से। एक्सटेंसिव स्टडी मतलब कि बाहरी तौर पर आपको पूरा आपको देखना है कि वो क्षेत्र है कैसा, ठीक है ना। एक बात तो ये ध्यान देना, अगर ये वर्ड जो है एक्सटेंसिव, ये extensive study of entire area, तो ये हमेशा रिकॉन्सिलेंस सर्वे में होता है, क्योंकि इसी का मतलब होता है था लेना, टोह लेना। फिर है it is purpose to eliminate those routes और साइट विच इज इम्प्रैक्टिकल और अनफीजिबल। इसका क्या मतलब होता है, उद्देश्य क्या होता है? इसका उद्देश्य ये होता है कि जो रास्ते हमारे लिए सही नहीं है उनको हटा दिया जाए, या जो रास्ते हमारे लिए पॉसिबल नहीं है, इम्प्रैक्टिकल है, उनको हटा दिया जाए, ठीक है, और अनफीजिबल जहां हम हमारी पहुंच नहीं हो सकती। मतलब आप जानते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल समझाऊं मैं आपको कि मान लीजिए कि दिल्ली से दिल्ली से आपको आना है आगरा, तो एक डायरेक्ट रूट जो आज का आपका एन एच टू है वो तो है ही है, इसके बाद भी कहीं अलीगढ़ होके भी आप आगरा आ सकते हैं, आप जयपुर होके भी आगरा आ सकते हैं, ऐसे रास्ते हैं। तो इनको हम लोग करते हैं एलिमिनेट, इनको हम हटाएंगे एलिमिनेट, क्योंकि ये बहुत लॉन्ग है। आप जनरली आपने एन एच टू बनाया क्योंकि ये आगरा से दिल्ली के लिए, आगरा से दिल्ली किसी को जाना है तो वो इसी रूट को फॉलो करेगा, या जो नया रूट आपका कह सकते हैं नोएडा एक्सप्रेस जो बना हुआ है उसको उसको यूज़ करेगा, क्योंकि ये बहुत इकोनॉमिकल है, मतलब बहुत शॉर्टेस्ट रूट है एज वेल एज बहुत इकोनॉमिकल रूट है, है ना। ऐसा तो नहीं कि जिसको आगरा जाना हो तो पहले जयपुर जाएगा, वो जयपुर जाने के बाद वो फिर दिल्ली जाएगा, ऐसा रूट फॉलो नहीं करेगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आपको किस में आती हैं, रिकॉन्सिलेंस सर्वे में आती हैं, ये बात ध्यान देना। एलिमिनेट वर्ड को याद रखना हटाने के लिए।
इसके बाद आइडेंटिफाई, पता करना तो मोर प्रॉमिसिंग रूट्स। हटा तो दिया आपने, हटाना पर काम नहीं है, पता करना भी है कि फिर अगर आपको सही रूट नहीं, एक सही रूट पता करना भी काम है आपका। आप दो रूट माइनस कर दे रहे हो, दो रूट हटा दे रहे हो कि यहाँ से नहीं जाना है, तो जाना फिर किससे है, फिर जाना जिस रूट से है उस रूट का पता करना। Identify the more promising route, promising मतलब जो आपके लिए बेहतर हो, जो आपके लिए सही रूट हो। तो रिकॉन्सेंस सर्वे के बारे में आपको ये पॉइंट ध्यान देना है। अगर इसका मतलब ही पता है तो आप समझ जाएंगे कि इससे इसमें ऑब्जेक्टिव कैसे आते हैं, किस आधार पे आएंगे, ये ध्यान दीजिएगा। आपने जब पता कर लिया कि आपका जो रूट है, आपका जो रूट है आपने पता कर लिया, तो अब उस रूट के बाद आपको क्या करना है, वहाँ पर अपना निर्माण शुरू करना है, है ना। तो अब आपने पता किया कि हाँ ये रूट सही है, ये रास्ता सही है या फिर ये जगह सही है, तो उसके बाद आपका जो आता है वो आता है प्रीलिमिनरी सर्वे। मतलब प्राइमरी इस नाम से मतलब ये पहला है। तो लेने के बाद अब आप यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर आप डेटा इकट्ठा करेंगे। क्या करेंगे आप, डेटा। डेटा किसका होगा, डेटा आपका डिस्टेंस के रिगार्डिंग हो सकता है कि दूरी कितनी है, एलिवेशन कितने हैं पॉइंटों के वहाँ पर, है ना, ये सारी चीज़ें, डायरेक्शन क्या है, ये सारी चीज़ें आप क्या करेंगे, सर्वे करेंगे। डिस्टेंस है, एलिवेशन है, डायरेक्शन है, इनका डेटा करेंगे और मैप और प्लान बनाएंगे। अगर ऑब्जेक्टिव आता है तो इस पॉइंट में ध्यान देना है कि प्रीलिमिनरी सर्वे का जो मेन रोल होता है ऑब्जेक्टिव में याद रखिएगा, मेन रोल होता है मैप और प्लान को बनाने के लिए। मैप एंड प्लान अगर आपको बनाने हैं तो आपको प्रीलिमिनरी सर्वे करना पड़ेगा। ये मैप और plan to collect data for preparing map and plan. बताइए ना कि आप मैप और प्लान बना रहे हैं तो क्या डिस्टेंस, डायरेक्शन, एलिवेशन आपको नहीं पता किसी जगह का, तो क्या आप मैप बना सकते हैं? नहीं बना सकते हैं। जब तक आप ये डेटा इकट्ठा नहीं करेंगे आप मैप और प्लान नहीं बना सकते। और मैप और प्लान बनाने के लिए आपको प्रीलिमिनरी सर्वे करना ही पड़ेगा, ठीक है। और सर्वे करना पड़ेगा तो definitely distance, direction, elevation find out करना पड़ेगा। और ये अगर फाइंड आउट करना है, पता करना है, तो आपको इसके लिए इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। चैन की पड़ेगी, टेप की पड़ेगी, कंपास की पड़ेगी, एलिवेशन की पड़ेगी, थियोडोलाइट की पड़ेगी, टेकोमीटर की पड़ेगी, टोटल स्टेशन की पड़ेगी, ईडीएम की पड़ेगी। विथआउट इंस्ट्रूमेंट आप ये सर्वे नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इनसे आप ये चीज़ फाइंड आउट करेंगे और इससे फिर आप मैप और प्लान को ड्रॉ करेंगे। Is that clear? अब इंजीनियरिंग सर्वे का नेक्स्ट पार्ट जो है वो है लोकेशन सर्वे। जब आपने डेटा, आपने थाई ले ली, पहले तो टोहे ले ली, थाई कहना इसको या टोहे कहना बराबर है, थाई ले ली किसी जगह की, और आपने आपने क्या किया, डेटा इकट्ठा कर लिया। अब जब डेटा इकट्ठा हो गया तो लोकेशन सर्वे में क्या होता है कि लोकेशन सर्वे में आपको प्रॉपरली तरीके से अब निर्माण शुरू करना होता है। अब यहाँ पर उस प्रोजेक्ट को execution, execution of project at ground level, अब उस प्रोजेक्ट को ग्राउंड लेवल पर बनाना शुरू करना है। ये है आपके लोकेशन सर्वे। तो ध्यान दीजिएगा, पूछा गया है इंजीनियरिंग सर्वे तीन तरह के नाम याद रखिएगा, रिकॉन्सेंस, प्रीलिमिनरी और लोकेशन सर्वे, ठीक है ना, ये ध्यान दीजिएगा। ये है आपका पहला पॉइंट इंजीनियरिंग सर्वे। यहाँ तक कोई डाउट अगर होता है तो हम उससे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। देखिए अब बात करते हैं हम लोग जियोडेटिक सर्वे की। जियोडेटिक सर्वे जो है जनरली, ये ध्यान दीजिएगा, ये एक बहुत बड़े लार्ज एरिया के लिए होता है। किसके लिए होता है? लार्ज एरिया के लिए, ये मैं पहले ही बोला हूँ। दूसरी बात प्लस इसमें ध्यान दीजिएगा बात, एक्यूरेसी जो होती है, एक्यूरेसी जो होती है वो बहुत हाई होती है, हाई एक्यूरेसी डिजायर होती है। यहाँ पर हमें एक्यूरेसी बहुत हाई चाहिए होती है, लार्ज एरिया के लिए होता है। तो जाहिर सी बात है जब आप अर्थ के लार्ज एरिया, मतलब कि आपका पॉइंट ए कहाँ पर अमेरिका में है और पॉइंट बी कहाँ पर है आपका इंडिया में है। मान लीजिए इंडिया से अमेरिका के लिए आप क्या कर रहे हैं, एक सर्वे कर रहे हैं, आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है। डेफिनेटली है कि ये लाइन जो है कभी भी आपकी स्ट्रेट ना होगी, कर्व्ड होगी, होगी क्योंकि दूरी बहुत ज़्यादा है, ठीक है ना। तो ये जो दूरी जब ज़्यादा है तो लाइन कैसे होती है, कर्व्ड। और जियोडेटिक सर्वे में हम लोग हमेशा बार बार ऑब्जेक्टिव आ चुका है, वेरी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है ये कि जियोडेटिक सर्वे में अर्थ सरफेस कैसा लेते हैं, कर्व्ड सरफेस, ये ध्यान दीजिएगा। तो देखिएगा in this type of survey curvature of earth surface is consider और is consider और curved surface of the area is taken into account due to high accuracy required. ये तो अंडरलाइन कर लीजिएगा, हाई एक्यूरेसी रिक्वायर्ड। तो लिखा है इसमें कि इस तरह के सर्वे में हम लोग अर्थ सरफेस को कर्वेचर की तरह कंसीडर करते हैं, या कह सकते हैं कि curve surface of the area हम लोग इन काउंट करते हैं, टेकन इनटू अकाउंट। क्यों करते हैं? क्योंकि हाई एक्यूरेसी रिक्वायर्ड होती है। और ये जो सर्वे होता है ये जीटीएस के द्वारा किया जाता है। देखिए आप प्लेन सर्वे आप खुद कर सकते हैं, आपने कॉलेज टाइम पर जब आपने डिप्लोमा डिग्री किया होगा तो आपने बेहतर तरीके से प्लेन सर्वे किए हैं, आपने कंपास का यूज़ किया होगा, आपने लेवल का यूज़ किया होगा, ऑटो लेवल डम्पी लेवल का यूज़ किया होगा, आपने इवन थियोडोलाइट का भी यूज़ किया होगा, और जो बहुत अच्छे कॉलेज से पढ़े हुए हैं तो उन्होंने टोटल स्टेशन का भी यूज़ किया होगा। और अधिकतर कॉलेज में तो ये होता ही नहीं है, बहुत महंगा इंस्ट्रूमेंट है। तो ये आपने किए हैं, जो आपने इंस्ट्रूमेंट यूज़ किए हैं this is only for plane survey. ये किस में है? प्लेन सर्वे में। लेकिन जब आपको जियोडेटिक सर्वे करना होता है तो इसके लिए आपको, इसके लिए आपको जियोडेटिक सर्वे आप नॉर्मल इंसान नहीं कर सकता। ये डीआरडीओ है, जैसे डीआरडीओ, इसरो, या जो गवर्नमेंट की एजेंसीज हैं, गवर्नमेंट एजेंसीज, ये जो सर्वे यूज़ कराती हैं, ये आप इसमें आता है, जियोडेटिक सर्वे में आता है, ठीक है ना। डीआरडीओ, इसरो, गवर्नमेंट एजेंसी, क्योंकि ये पॉसिबल हर किसी की बात नहीं होती। समझिए मेरी बात को। देखिए यहाँ एक वर्ड आया जीटीएस, इसका फुल फॉर्म प्रीवियस ईयर में आ चुका है, ग्रेट ट्रिग्नोमेट्रिकल, ग्रेट ट्रिग्नोमेट्रिकल, उसमें फुल फॉर्म लिखा हुआ सर्वे। पहली बात तो यह है कि जियोडेटिक सर्वे जो किया जाता है वो जीटीएस के द्वारा किया जाता है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? हेडक्वार्टर कहाँ पर इसका? हेडक्वार्टर है इसका आपका देहरादून। ये ऑब्जेक्टिव भी आ चुका है, देहरादून। देहरादून में क्या है इसका हेडक्वार्टर, ठीक है ना, देहरादून। जीटीएस क्या करता है कि ये ऑल इंडिया पर, इंडिया लेवल के जो सर्वे होते हैं, इंडिया लेवल के सर्वे, वो आपका जीटीएस करता है। मान लीजिए जैसे कि अभी खजुराहो एक्सप्रेस बन रहा है, खजुराहो एक्सप्रेस कहाँ से बन रहा है? झांसी से खजुराहो, ठीक है ना। तो जब ये एक्सप्रेस वे बना है तो इसके लिए जीटीएस ने ही क्या किया होगा, सर्वे किया होगा। और ये जीटीएस सर्वे क्योंकि डिस्टेंस आप जानते हैं कि मोर देन डिस्टेंस इसकी 200 किलोमीटर से ज़्यादा है, तो जाहिर सी बात है कि ये कहीं ना कहीं जियोडेटिक सर्वे आ गया, क्योंकि इस टाइम पर जो सरफेस होगा वो कैसा होगा, कर्व्ड होगा, वो सरफेस कैसा होगा, कर्व्ड होगा। और ये सर्वे जीटीएस के द्वारा किया जाएगा, ना कि प्लेन सर्वे के द्वारा। जीटीएस एक बार कर देगा, उसके बाद आप शॉर्ट टर्म छोटी छोटी जो दूरियां होती हैं शॉर्ट डिस्टेंस के लिए आप प्लेन सर्वे यूज़ करेंगे, ऐसा नहीं कि प्लेन सर्वे नहीं करेंगे, लेकिन जो पहला सर्वे होगा वो जीटीएस के द्वारा ही किया जाएगा, ठीक है। अब समझिए, in this type of survey plumb line meeting at centre of the earth. ये पॉइंट समझिए कैसे होता है, क्या मतलब है। देखिए इस तरह के सर्वे में जो प्लम्ब लाइन होती है ये पृथ्वी के केंद्र पर मिलती है। ये कह रहा है पॉइंट, ये पॉइंट क्या कह रहा है कि इस तरह के सर्वे में जो प्लम्ब लाइन होती है वो पृथ्वी के केंद्र मिलती है। अब ये प्लम्ब लाइन होती क्या है, मैंने आपको बेहतर तरीके से फर्स्ट लेक्चर बता चुका हूं आपको कि मान लीजिए कि कोई इंस्ट्रूमेंट, अगर ये इंस्ट्रूमेंट है आपका और ये इसके ट्राइपॉड है, डायग्राम थोड़ा बड़ा बनाता हूँ आपके लिए, ये इंस्ट्रूमेंट है आपका, ये इसके पैर है, और ये रहा आपका इंस्ट्रूमेंट, थियोडोलाइट कंपास कुछ भी। जब इस इंस्ट्रूमेंट की आप सेंटरिंग कर रहे होते हैं, जब आप सेंटरिंग करते हैं तो आप यूज़ करते हैं किसका, प्लम्ब का। इसका यूज़ करते हैं प्लम्ब का। एक लट्टू होता है ना, लट्टू देखते हैं आप, वो लट्टू क्यों यूज़ होता है सेंटरिंग के लिए, ताकि ये तीनों जो डिस्टेंस हैं ये तीनों क्या हो, बराबर हो एक दूसरे से। ये क्या हो, तीनों पैर एक दूसरे से बराबर हो। और जो पॉइंट होगा यहाँ पर ये क्या होगा, सेंटरिंग पॉइंट होगा। ये पॉइंट जहाँ पे लट्टू गिरेगा उस लट्टू पॉइंट से क्या होगा, जहाँ प्लम्ब गिरेगा यहाँ से तीनों के डिस्टेंस क्या होने बराबर होने चाहिए। और लट्टू क्यों गिरेगा, ये जो प्लम्ब यहाँ पे लटका हुआ है, ये जो प्लम्ब ऐसे बना हुआ है यहाँ पर, ये प्लम्ब क्यों, ये है प्लम्ब, ये प्लम्ब आखिरकार नीचे क्यों गिरेगा, तो पता ही आपको, due to due to action of gravity, गुरुत्वाकर्षण बल के जो गुरुत्व है उसके बल के कारण ये लट्टू नीचे गिरेगा छोड़ते ही आपके। तो ये जो प्लम्ब लाइन, जो लट्टू जहाँ गिरा इस जगह से जो लाइन आगे फॉरवर्ड होगी, इसे लाइन को बोलते हैं हम लोग प्लम्ब लाइन। क्या बोलते हैं, प्लम्ब लाइन। तो प्लम्ब लाइन क्या है, वही ग्रेविटी लाइन है। इसे क्या बोलते हैं हम लोग, also known as gravity line. Plumb line, gravity line both are same. इसी को बोलते हैं वर्टिकल लाइन, क्योंकि ये वर्टिकल होती है। तो ध्यान दीजिएगा, एग्जाम में अगर प्लम्ब लाइन आता है तो भी वही चीज़ है, ग्रेविटी लाइन भी आता है तो भी वही चीज़ है, वर्टिकल लाइन भी आती है वही चीज़ है, सेम चीज़ है, कोई ज़्यादा खास अंतर नहीं है। देखिए अब ये कह रहा है कि जो प्लम्ब लाइन है ये पृथ्वी के केंद्र में आके मिलती है। तो पहले तो आप इसको नोट करने के लिए थोड़ा हट जाता हूँ, क्योंकि ये डायग्राम आप प्रॉपर तरीके से बना सकें, स्क्रीनशॉट ले सकें, ठीक है। अब देखिए पृथ्वी के केंद्र में आके मिलती हैं, तो कैसे मिलती है समझिए इस बात को। मैंने पहले ही आपको हल्का सा इसका नॉलेज दिया है, क्योंकि मैंने कहा था कि बेसिक डेफिनेशन क्यों जरूरी है, क्योंकि वो बार बार आपके टर्म्स में आने वाली हैं, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप जब भी कुछ पढ़ें तो डेफिनेटली ये चीज़ ध्यान दें कि आपको जो पढ़ना वो एक बार बहुत अच्छे से पढ़ना है, बार बार आपके पास टाइम नहीं होगा कि आप दोबारा से लेक्चर देख रहे हैं, दोबारा से पढ़ रहे हैं। एक बेहतरीन नोट्स बनाइए, बेहतरीन टाइम को सेव करिए, क्योंकि जितना टाइम बचाएंगे आप उतना ही आप कहीं ना कहीं दूसरों से आगे जाएंगे, ठीक है। तो देखिए वन सेकेंड, मैं बनाता हूँ पृथ्वी यहाँ पर, ठीक है ना। ये है, ये है पृथ्वी का केंद्र ओ, ठीक है। ये अर्थ है, अर्थ का सेंटर है आपका ओ। आप समझिए इस बात को। अगर कुछ भी यहाँ पर ड्रॉप किया जाए, कुछ भी गिराया जाए पृथ्वी की सतह पे, तो वो सब का सब कहाँ पे आके मिलेगा? कुछ भी आके गिराया जाए इस केस में वो सब का सब पृथ्वी के केंद्र से ही गुजरेगा। ये सब क्या है? ये सब है ग्रेविटी लाइन। पृथ्वी की जो ग्रेविटी लाइन होती है ये हमेशा कहाँ से निकलती है? केंद्र से, सेंटर से।
कहाँ से निकलती है? केंद्र से, सेंटर से। ये ध्यान दीजिए, ग्रेविटी लाइन हमेशा पास करती कहाँ से? केंद्र से। कहीं भी कुछ गिराओगे, अगर एप्पल भी गिरेगा जमीन पर, उसकी जो लाइन होगी वो कहाँ से निकलेगी? सेंटर ऑफ द अर्थ से पास करेगी। सिमिलरली यहीं पे अगर आपने इंस्ट्रूमेंट खड़ा कर दिया, यहाँ पे आपने एक इंस्ट्रूमेंट खड़ा कर दिया, तो इसकी भी लाइन कहाँ से निकलेगी? यहाँ से। यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट खड़ा कर दिया आपने, तो इसकी भी लाइन कहाँ से निकलेगी? यहाँ से। तो आपने देखा कि ये जो लाइंस हैं, ये लाइंस क्या है? प्लम्ब लाइन है। ये तीनों क्या है? प्लम्ब लाइन। तो ये प्लम्ब लाइन जो है ये कहाँ से कहाँ मिल रही हैं? ये पृथ्वी के केंद्र में मिलती हैं। किस केस में मिलती हैं? जब आपका सरफेस कैसा होता है? कर्व्ड। सरफेस कैसा है? ये सरफेस जब कर्व्ड होता है, वक्र होता है, उस केस में, उस केस में ये प्लम्ब लाइन पृथ्वी के केंद्र से पास होकर गुजरती है। समझिए मेरी बात। अगर आपका सतह कैसा है? प्लेन है, बताया मैंने पहले भी। अगर ये क्या सतह है? प्लेन। सतह कैसा है? प्लेन, ठीक है ना, स्ट्रेट लाइन। एक इंस्ट्रूमेंट आपने यहाँ खड़ा कर दिया और एक इंस्ट्रूमेंट आपने यहाँ खड़ा कर दिया, ठीक है। इससे जो प्लम्ब लाइन निकलेंगी वो ऐसी होंगी। तो क्या ये पृथ्वी केंद्र मिलेंगी? कभी नहीं मिलेंगी आपकी, क्योंकि ये, ये हमेशा कैसी होंगी? समांतर होंगी, ये हमेशा पैरेलल होंगी और ये पृथ्वी के केंद्र में नहीं मिलती। पूछा गया ऑब्जेक्टिव, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट समझा रहा हूँ आपको ध्यान से। ये प्रीवियस ईयर आप ऑब्जेक्टिव लगाएंगे या जेई ए के, तो ये क्वेश्चन कई बार आया है कि जियोडेटिक सर्वे के केस में प्लम्ब लाइन कहाँ पर मिलती हैं, मिलती हैं, नहीं मिलती, कटती हैं, क्या करती हैं। तो आपको ध्यान देना है कि जियोडेटिक केस में plumb line centre of the earth पे मिलती है। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अच्छा देखते हैं इसमें, तो ये चीज़ हो गया। हाँ, एक पॉइंट और इसमें, यहाँ पर एक पॉइंट और है आपका कि यहाँ पर कि in this type of survey, इस प्रकार के सर्वे में, in this type of survey triangles and angles are spherical. ध्यान देना, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्टार रखिएगा, बहुत स्टार करिएगा इसको, कि जियोडेटिक जब सर्वे कर रहे होते हैं आप, उस केस में आपके जो एंगल्स और ट्रायंगल्स होते हैं वो क्या होते हैं? स्फेरिकल होते हैं, ठीक है। इसको समझते हैं, देखिए कैसे हो रहा है ये स्फेरिकल ट्रायंगल्स। तो आप लोग अभी पढ़ते हैं सर्वे में, इससे पहले जब आपने एट्थ, नाइन्थ और ट्वेल्थ की है, उस टाइम आपने कभी भी स्फेरिकल ट्रायंगल्स के बारे में नहीं पढ़ा। आपने क्या पढ़ा? त्रिभुज के बारे में। आपने पढ़ा कि त्रिभुज जो होता है इसके जो कोण होते हैं अल्फा, बीटा गामा, इस त्रिभुज के जो कोण होते हैं इनके कोणों का सम जो होता है वो 180 डिग्री होता है। ये पढ़ा आपने त्रिभुज में। तो डियर ये जो प्रॉपर्टी पढ़ते रहे आप, ये प्रॉपर्टी किसकी थी? प्लेन ट्रायंगल की। किसकी थी? प्लेन ट्रायंगल की, ना कि स्फेरिकल ट्रायंगल की। और प्लेन ट्रायंगल वो ट्रायंगल होते हैं जो कि आपके एक सौ पंचानवे दशमलव पाँच स्क्वायर किलोमीटर से लेस एरिया पर बनाए जाते हैं। एरिया कैसा होगा? कम। अगर क्षेत्रफल जो है, क्षेत्रफल किसमें आता है? स्क्वायर किलोमीटर में ना, तो क्षेत्रफल जो है अगर एक सौ पंचानवे दशमलव पाँच स्क्वायर किलोमीटर से कम है अगर, तो उस टाइम जो भी ट्रायंगल बनेगा वो ट्रायंगल क्या होगा? प्लेन ट्रायंगल होगा। क्या होगा? प्लेन ट्रायंगल होगा। उस टाइम जो भी ट्रायंगल बनेगा वो क्या होगा? Plane triangle. और जो एंगल बनेंगे वो एंगल क्या होंगे? Plane angle. ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अभी यहाँ बताऊंगा इसको एक सौ पंचानवे भी लिया जाता है, कई जगह ढाई सौ लिया जाता है, तो उसका रीजन मैं अच्छे से क्लियर करूंगा। अभी आप इसको समझिए कि प्लेन ट्रायंगल वो ट्रायंगल होता है जिसमें तीनों भुज, तीनों एंगलों का सम, जो कोण का सम होता है एक सौ अस्सी डिग्री होता है। और ये जो प्लेन सर्वे होता है या प्लेन ट्रायंगल होता है, ये हमेशा एक सौ पंचानवे दशमलव पाँच स्क्वायर किलोमीटर से कम के एरिया में अगर बना है, अगर आपने अपनी कॉपी में बनाया हुआ है एक पेपर में, ए फोर साइज पेपर में, तो this is also, it is also plane triangle. अगर आपने एक प्लॉट में बनाया है, जो कि प्लॉट का एरिया कितना है एक सौ पंचानवे दशमलव पाँच से कम, तो वो भी क्या है आपका प्लेन ट्रायंगल है। लेकिन बात यहाँ पे किसकी हो रही है? स्फेरिकल ट्रायंगल की। अभी तक आप ये पढ़ते आ रहे हैं, अभी तक आप ये पढ़ते आ रहे हैं। स्फेरिकल ट्रायंगल जो है, ध्यान दीजिएगा, स्फेरिकल ट्रायंगल, स्फेरिकल ट्रायंगल की प्रॉपर्टी लिख रहा हूं। पहली बात तो ये हमेशा जियोडेटिक सर्वे के केस में ही बनेंगे, प्लेन सर्वे के केस में नहीं बनेंगे। दूसरी बात यहाँ ध्यान दीजिएगा कि इनका जो एरिया होगा, एरिया ऑफ ट्रायंगल जो होगा ये मोर देन होगा 195.5 स्क्वायर किलोमीटर से। दूसरी बात ध्यान देना कि इनका जो एंगल का सम है अल्फा बीटा गामा, इनका सम 180 डिग्री से ज़्यादा होगा। ये बेसिक बात ध्यान देना, कितना ज़्यादा होगा कितना कम बताऊंगा अभी आगे थोड़ा सा। चौथा पॉइंट, लाइंस ऑफ ट्रायंगल जो होंगी, लाइंस ऑफ ट्रायंगल ये कैसी होंगी? स्फेरिकल होंगी।
या इसको आप स्फेरिकल ना लिख के स्फेरिकल ट्रायंगल तो है ही है, ये हमेशा कर्व्ड होंगी, वक्रता लिए होंगे, ये बात ध्यान दीजिएगा। उसका डायग्राम बनाते हैं, कुछ बात ध्यान दीजिएगा। यहाँ देखिए, तो ये कुछ ऐसे बनेगा, देखिए तो ये लाइंस कैसी हैं, लाइंस है आपकी कर्व्ड है ना, स्ट्रेट नहीं है। प्लेन ट्रायंगल में क्या होता है, स्ट्रेट होती है, बट यहाँ कैसी कर्व्ड है, ध्यान दीजिए। यहाँ जो एंगल बनेंगे अल्फा बीटा गामा, ये अल्फा बीटा गामा का सम जो है 180 डिग्री से ज़्यादा होगा। कितना ज़्यादा कितना कम बताऊंगा मैं आपको, ठीक है ना। और इसका जो ये एरिया होगा ये ज़्यादा होगा 195.5 स्क्वायर किलोमीटर से। ये बात ध्यान है। इतने पॉइंट आपको ध्यान देने हैं कि जियोडेटिक सर्वे के केस में ही स्फेरिकल ट्रायंगल बनते हैं, पहली बात तो। दूसरी बात, एरिया हमेशा ज़्यादा होगा 195.5 से। तीसरा, इन तीनों कोण का सम क्या होगा, 180 से ज़्यादा होगा। चौथा जो है, ये लाइन्स हमेशा कर्व लाइन होंगी। इसको एक अच्छे से नोट्स बना लीजिए साइड में भी। और इसमें आप कुछ पॉइंट ऐड करते हैं अपन लोग, वो पॉइंट जो आपके ऑब्जेक्टिव में आते हैं, ये भी आते हैं। इसके अलावा भी अब अब थोड़ा सा आपको कुछ पॉइंट लिखवा रहा हूँ मैं आपको, जो जनरली कहीं मिलते नहीं हैं पॉइंट। ये सारे पॉइंट्स तो आपको मिल जाएंगे, बट जनरली कुछ पॉइंट आपको मिलेंगे नहीं। उस पॉइंट को आप थोड़ा देखिएगा। ओके, देखिए कुछ पॉइंट लिखने हैं यहाँ पे आपको, वेरी इंपॉर्टेंट फॉर JEE, ठीक है, JEE के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान दीजिएगा। पहला पहला पॉइंट ये है, और यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको ये बना ही दूं ताकि आपको समझ में अच्छे से आता रहे। अल्फा बीटा गामा, ये आपका ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ठीक है। तो पहला पॉइंट ये है कि कोई भी एंगल, एनी एंगल, कोई भी एंगल स्फेरिकल ट्रायंगल का एक सौ एक सौ अस्सी डिग्री से ज़्यादा नहीं हो सकता। मतलब ये कह सकते हैं कि चाहे अल्फ़ा की बात करें तो कोई भी एंगल ज़्यादा नहीं हो सकता, मतलब कि अल्फ़ा भी 180 डिग्री से कम ही होगा, बीटा भी आपका 180 से 180 डिग्री से क्या होगा, कम होगा। कोई भी एंगल आपका 180 डिग्री से ज़्यादा नहीं हो सकता, मतलब कि हर एंगल पर्टिकुलर की बात करें तो 180 डिग्री से कम ही होगा। दूसरी बात यहाँ पर ये कि alpha plus beta plus gamma का जो सम होगा वो 180 डिग्री से ज़्यादा होगा, लेकिन 180 डिग्री से ज़्यादा होगा।
but but less than कम होगा किससे, इन तीनों इन तीनों कोणों का सम लेस देन क्या होगा, अल्फा बीटा, ये बहुत ध्यान देना, लेस देन 540 डिग्री। ये बहुत सही बात, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आ चुकी है। 180 डिग्री तो हर कोई पता होता है, ज़्यादा होता है। तीनों कोणों का सम स्फेरिकल ट्रायंगल में, ये ट्रायंगल कैसा आपका स्फेरिकल है, स्फेरिकल ट्रायंगल के केस में तीनों कोणों का सम जो है वो 180 से ज़्यादा तो होता है, लेकिन कम किससे होता है, 540 से। 540 को आप क्या ले सकते हैं, 540 बराबर आप कह सकते हैं ये बराबर थ्री पाई के, ये भी ऑब्जेक्टिव आ सकता है। 540 का है या थ्री पाई का है, बोथ आर सेम. या फिर ये इसको हम लोग क्या करें, six into ninety degree, six right angle triangle कह सकता है वो, तो भाषा में चेंज कर सकता है वो, किया हुआ है। 540 का है या वो थ्री पाई का है या फिर वो सिक्स इंटू नाइन्टी डिग्री का है, बोथ आर सेम, सब सही है, ठीक है। तो ये पॉइंट ध्यान देना आपको, ओके। एक पॉइंट आपको ये ध्यान देना है कि अगर एक एंगल की बात कर रहे हो तो वो एक एंगल 180 डिग्री से ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन अगर दो एंगल जोड़ दिए जाएं तो दो एंगल जोड़ दिए जाएं तो वो 180 डिग्री से ज़्यादा होंगे, मतलब अल्फा प्लस बीटा जो होगा वो मोर देन 180 होगा, ठीक है। तो ये पॉइंट भी लिख देता हूँ यहाँ पर मैं आपके लिए, अल्फा अल्फा प्लस बीटा जो होंगे ये मोर देन 180 होंगे, ठीक है ना। बीटा प्लस गामा जो होगा ये भी मोर देन 180 होगा। और अगर आप बात करें गामा प्लस अल्फा की तो ये भी कि कोई भी दो एंगल का सम जो होगा, sum of any two angles is more than 180 degree. Spherical triangle के केस में अगर आप कोई भी दो कोण को जोड़ेंगे तो वो हमेशा 180 डिग्री से ज़्यादा होंगे। डियर, अब के समय में आने वाले ऑब्जेक्टिव यहीं से उठेंगे। अभी तक तो वो सिंपल सिंपल था, जियोडेटिक सर्वे क्या होता है पूछ लिया, क्या होता है तो कर्वेचर काउंट नहीं करते, बस 13 14 15 16 में यही पूछे गए हैं। लेकिन अब के समय में जो सवाल आ रहे हैं वो इन प्रॉपर्टी से उठ रहे उठ के आ रहे हैं, तो आपको ये प्रॉपर्टी पर ध्यान देनी है, ठीक है। ये तीन पॉइंट हो गए। इस तीन पॉइंट के अलावा एक पॉइंट और भी है जो समझा रहा हूँ मैं आपको, वो ये पॉइंट ये है कि किसी भी दो भुजाओं का जो सम होगा वो तीसरी भुजा से ज़्यादा होगा। Sum of any two sides of spherical triangle is always more than is always more than third side. मतलब आप कह सकते हैं कि A B plus B C ये हमेशा ज़्यादा होगी सी ए से, ठीक है ना। यहाँ पे sum of any two side, कोई भी sum of any two side is always is always more than third side. तीसरी भुजा से किसी भी दो भुजाओं का जो सम होगा वो तीसरी भुजा से ज़्यादा होगा, ये पॉइंट हुआ। तो ये सारे पॉइंट आपने देखे जियोडेटिक सर्वे के केस में, ये वाला पॉइंट, और मुझे नहीं लगता कि अब इसमें कोई पॉइंट ऐसा होगा जो आपको ना आता हो। स्पेरिकल ट्रायंगल्स क्या होते हैं बता चुका हूँ, एंगल ट्रायंगल्स, प्लम लाइन क्या होती है बता चुका हूँ, जीटीएस क्या बता चुका हूँ आपको, और कर्वेचर कैसे काउंट करना है बता चुका हूँ। ठीक है, तो आपको ये आपका जो जियोडेटिक सर्वे है ये क्लियर हुआ। Now move to next, plane survey. In this survey और सरफेस इज प्लेन बता चुका हूँ, यहाँ प्लेन लेना है क्योंकि यहाँ पे हाई एक्यूरेसी रिक्वायर्ड नहीं होती। ठीक है, अब सरफेस के यहाँ पे कैसे लेना है, प्लेन। ठीक है, और दूसरी बात है प्लम्ब लाइन कैसी होंगी, स्ट्रेट लाइन होंगी। आप प्लम्ब लाइन यहाँ डालेंगे तो कैसे जाएंगे, स्ट्रेट, ये बता चुका हूँ पहले ही आपको। ठीक है, स्ट्रेट होंगी और ये पैरेलल होंगी, समांतर होंगी, straight and parallel to each other, ये भी क्लियर है पॉइंट। और ये कब होता है, जब एरिया 250 स्क्वायर किलोमीटर से कम होता है। अच्छा, ये 250 आता है, आप देखेंगे बुक में 250 मिलेगा, कई जगह आपको 195 मिलेगा। यही कंफ्यूज हो रखे हैं कि समझ में नहीं आ रहा है कि सही कौन सा होगा। पहली बात तो दोनों सही है, अब सही कैसे है ये देखना है आपको, समझना है। तो समझाता हूँ थोड़ा सा आपको सही क्या है। देखिए, हमारे पास अगर हम बात करें आज से 20-30 साल पहले की, तो हमारे पास जो सर्वे करने का इंस्ट्रूमेंट होते थे वो चैन, टेप, कंपास, यही सब था। लेकिन अब के समय में क्या है, रिमोट सेंसिंग की बात हो रही है, जीपीएस, जीआईएस की बात हो रही है, सैटेलाइट की बात हो रही है। तो ये जो डेटा है ये डेटा इंक्रीज कर गया है। ये डेटा क्या हो गया, ये डेटा जो था अब ये डेटा बढ़ गया है। कितना बढ़ गया है, 250। ठीक है, लेकिन जो कोड है, सर्वे का जो कोड है, कोड प्रोविजनल जो कहता है वो आज भी क्या कहता है, 195 कहता है। लेकिन रियलिटी में जो है, जो हम लोग यूज़ करते हैं वो क्या है, रियल 250 है। तो आपको ध्यान देना कि जो ओल्ड डेटा है वो क्या है, 195.5 स्क्वायर किलोमीटर, और जो न्यू डेटा है, न्यू डेटा है वो क्या है आपका 250 स्क्वायर किलोमीटर। मतलब 250 स्क्वायर किलोमीटर से कम के एरिया को प्लेन सर्वे कहते हैं, और 250 से ज़्यादा को हम लोग कर्वेचर काउंट करते हैं तो जियोडेटिक सर्वे कहते हैं। इतनी सी बात है, ठीक है ना। इतनी दोनों चीज़ ध्यान देना, ये मॉडिफाई है, ये डेटा बढ़ गया है बस, और कुछ नहीं है। ये दोनों ऑब्जेक्टिव में कभी एक साथ नहीं मिलेंगे, एक साथ कभी नहीं मिलेंगे, ना ये मिलेगा ना ये मिलेगा, एक साथ नहीं मिल सकते। या तो ये इसके बेस पर होगा तो आप ये मान सकते हैं कि 2013-14 के जो पेपर हैं, इनसे पहले जो पेपर हुए हैं वो इसको काउंट कर रहे होंगे। जो करंट पेपर हैं 17 से 18 के बीच वाले, 19 वाले, 20 वाले, ये इस डेटा को यूज़ कर रहे हैं, इसके अलावा कुछ नहीं है। ठीक है, ओके। अब प्लेन सर्वे को भी दो क्लासीफाई किया गया है, दो कैटेगरी में। प्लेन सर्वे को भी दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया डियर। एक तो है आपका On the basis of frame, frame मतलब ढांचे के बेस पर, और on the basis of instrument. देखिए अब इंस्ट्रूमेंट पहले समझ लेते हैं, क्योंकि हमें इन्हीं के बारे में पूरा पढ़ना है, पूरी सर्वेइंग इसी में पढ़नी है कि चेन और टेप के बारे में, types of chain, contour chain, revenue chain, engineering chain, इनके बारे में कैसे करेक्शन करते हैं टेप में, कैसे करते हैं ये चेन में, ये सब। कंपास से पूरा आपको बियरिंग निकालना सिखाऊंगा, इंक्लूडेड एंगल निकालना सिखाऊंगा, लोकल ट्रैक्शन क्या होता है वो सब सिखाऊंगा। थियोडोलाइट में आपके जितनी भी एक्सेस होती हैं उन सब की एलिमिनेशन कैसे करते हैं, उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, सारी चीज़ें थियोडोलाइट में सिखाऊंगा आपको मैं। टेक्योमीटर में आपको डिस्टेंस का जो फॉर्मूला होता है D equal to K S plus C पे जो ऑब्जेक्टिव आ सकते हैं वो पूरे कराऊंगा, पूरी इसकी डेफिनेशन। प्लेन टेबल के चारों मेथड जो होते हैं, मेथड ट्रावर्सिंग जो हो गई आपके, रिसेक्शन हो गया, इन सबको two point problem, three point problem, Gumbel's method, इन सब चीज़ों को मैं बस डील करूंगा इसको। डंपी लेवल में आपको H I rise and fall method बहुत अच्छे तरीके से बताने वाला हूँ। तो ये तो पूरी सर्वेइंग का चैप्टर हो गया जो कि पार्ट ऑफ किसके हैं, प्लेन सर्वे के। तो आपने देखा कि जो इंस्ट्रूमेंट आपने यूज़ किया है वो आपने प्लेन सर्वे ही किया था, ना कि आपने उसको क्या किया था, जियोडेटिक सर्वे। जियोडेटिक सर्वे तो जीटीएस के द्वारा ही होता है। अब फ्रेम वर्क में देखिए ट्रायंगुलेशन की बात करते हैं, तो ट्रायंगुलेशन में क्या है, यहाँ पर ट्रायंगल्स बनाने पड़ते हैं हम लोग को। ट्रायंगल्स मतलब चेन यूज करते हैं इस तरह हम लोग। इस तरह का जो फ्रेमवर्क होता है, ये फ्रेमवर्क क्या होता है, ट्रायंगुलेशन होता है। और ट्रायंगुलेशन भी एक लार्ज एरिया के लिए यूज़ करते हैं हम लोग। और यहाँ पे बेल कंडीशन ट्रायंगल की बात होगी जब मैं ट्रायंगुलेशन पढ़ाऊंगा कि 30 से 120 डिग्री के बीच में उसका होना चाहिए, आइसोसेलेस ट्रायंगल होना चाहिए, उसका एंगल कितना होना चाहिए। ट्रावर्सिंग क्या आपकी ओपन एंड क्लोज, ट्रावर्सिंग क्या दो तरह की होती है, ओपन एंड क्लोज। देखिए तो ट्रावर्सिंग की बात करें हम लोग तो ट्रावर्सिंग क्या है, जनरली आप कंपास में, चेन सर्वे में आप ट्रावर्सिंग का यूज़ करते हैं। तो ट्रावर्सिंग देखिए समझाता हूँ थोड़ा सा कि ट्रावर्सिंग क्या है कि मान लीजिए पॉइंट ए से आपने स्टार्ट किया, ठीक है, पॉइंट बी पे गए आप, फिर पॉइंट सी पे गए आप, और यहाँ आपने छोड़ दिया। मान लीजिए पॉइंट ए पे सर्वे किया, पॉइंट बी पे गए, पॉइंट सी पे गए और छोड़ दिया, तो ये किस कैटेगरी में आ गया, ओपन कैटेगरी में। इसमें आ गया ओपन कैटेगरी में, इसलिए इसे बोलते हैं ओपन ट्रावर्सिंग। जहाँ शुरुआत आपने स्टार्ट कहाँ से किया, स्टार्टिंग पॉइंट तो आपका ये है स्टार्ट, और एंडिंग पॉइंट क्या आपका सी। तो स्टार्ट और एंडिंग कैसे हैं, अलग अलग हैं। लेकिन जैसे ही अगर आपने एंडिंग जो है वापस ए पॉइंट पे कर दी, मतलब कि इस सी से आप कहाँ पर आए, इससे आप डी पे आए और डी से वापस आप ए पे गए, तो नाउ ये पूरा लूप बन गया, लूप बन गया। अब ये बन गया आपका क्लोज ट्रावर्स, अब बन गया क्लोज। तो ये ट्रावर्सिंग जो है दो तरह की होती है, इसमें Bowditch rule, transit rule, traversing अपने आप में लेटीट्यूड डिपार्चर एक चैप्टर ही होता है। मैं ट्रावर्सिंग को बहुत अच्छे डील करूंगा आपके लिए। तो अभी सिर्फ ये समझना है कि ये सब जो पढ़ने वाले हैं आप, ये सब क्या है, प्लेन सर्वे है।
ओके, मिसलेनियस सर्वे देखिए, मिसलेनियस सर्वे जो है, ये मिसलेनियस सर्वे इंपॉर्टेंट है किसके रिगार्डिंग? जेईई के रिगार्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव यहाँ से बहुत आए हैं। तो पूछा गया कैडेस्ट्रल सर्वे, मैंने बताया जब भी आप ज़मीन खरीदोगे, बेचोगे, खरीद फरोख्त करोगे, आप जो लेखपाल पटवारी होते हैं आपके यहाँ जो आते हैं, कानूगो आरआई जिसे बोलते हैं, सब लोग जो हैं ये कैडेस्ट्रल सर्वे ही करने आते हैं। यहाँ राजस्व की बात होती है, रेवेन्यू की बात होती है, किसकी बात होती है? राजस्व की बात होती है यहाँ पर। और ये जो राजस्व होता है कैडेस्ट्रल सर्वे के अंतर्गत आता है, ठीक है। प्लॉट बेचना है, बाउंड्री बनानी है, ये सब किसमें आएगा? कैडेस्ट्रल सर्वे में, तो ध्यान दीजिएगा इसको। अब बात आती है सिटी सर्वे। सिटी सर्वे जो होता है किसी भी शहर के लिए होता है कि टाउन को कैसे बनाना है, टाउन मतलब शहर कैसे बसाना है, नई कॉलोनी कैसे डिजाइन करनी है, है ना, उस शहर में कैसे आपको पानी सप्लाई करना है, उस शहर का सीवेज जो गंदा पानी है वो कैसे बाहर निकालना है आपको। तो सिटी में वाटर सप्लाई कैसे करनी है, साथ में यहाँ पे सीवेज बाहर कैसे निकालना है, ये सब कुछ इसी में आता है सिटी सर्वे में। और ये बहुत नोट करिएगा, मैंने इसको वो किया हुआ है, ठीक है ना, इसको ध्यान दीजिए, वाटर सप्लाई और सीवेज ये दोनों सिटी सर्वे के पार्ट है। और इसको करने के लिए cross sectioning and profile levelling चाहिए होती है। ये ऑब्जेक्टिव प्रीवियस ईयर आ चुका है जेई में, ठीक है ना, कि cross sectioning and profile levelling किस तरह के सर्वे में यूज़ होती है या किस तरह के सर्वे के लिए की जाती है, तो आप कह सकते हैं सिटी सर्वे, डायरेक्ट बोल सकते हैं। अगर डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव नहीं है सिटी सर्वे का तो आप कह सकते हैं कि वो वाटर सप्लाई या सीवेज के लिए होगी, है ना। तो ये थोड़ा सा आपको लिंक करना है, सीवेज और वाटर सप्लाई के लिए cross sectioning and profile levelling करनी पड़ती है, which is a part of city survey, ठीक है। अब बात करते हैं टोपोग्राफिकल सर्वे की। तो टोपोग्राफिकल सर्वे जो है ये नेचुरल, मतलब जैसे कहते हैं प्राकृतिक तौर पे पता करना, नेचुरल। नेचुरल क्या कि आपकी हिली एरिया कहाँ, पहाड़ी एरिया कहाँ पर, नदी कहाँ पर है, जंगल कहाँ पर, ज़मीन कहाँ पर है, है आपका पार्क कहाँ पर है, कुछ भी, ये वैली घाटियाँ कहाँ पर हैं। तो टॉपिकल सर्व जो सर्वे होता है ये नेचुरल सर्वे होता है, प्राकृतिक तौर पे क्या चीज़ें प्रेजेंट हैं, विद्यमान हैं, उनको पता करना। तो हिली, रिवर, फॉरेस्ट लैंड या फिर वैली, जो कुछ भी है ना, लकड़ी का एरिया कहाँ पर है, वुड एरिया कहाँ पर है, ये सब कुछ पता करना किसका पार्ट है, टोपोग्राफिकल सर्वे का। ये सब आए हुए हैं। जियोलॉजिकल सर्वे क्या है पता ही आपको, inner surface of the earth पता करना कि पृथ्वी के अंदर क्या चल रहा है। तो पता आपको तीन तरह की लेयर होती हैं, सियाल, सीमा नीफे, सियाल मतलब क्या? Silica, aluminium, silica, magnesium, nickel, ferrous, ये सब क्या है? डेंसिटी के बेस पर पृथ्वी के नीचे डिपॉजिट है, ठीक है ना। तो इनर सरफेस के बारे में पढ़ना, inner surface of the earth के बारे में पढ़ना ही क्या होता है आपका? जियोलॉजिकल सर्वे होता है कि पृथ्वी की परत दर परत, मतलब कि इनर सरफेस मतलब कि आप कह सकते हैं कि स्ट्रेटा ऑफ द अर्थ, ठीक है, मतलब कि पृथ्वी की परतें किस तरह की हैं, ज़मीन के नीचे क्या है, किस परत में है, कहाँ इग्नियस है, कहाँ पे ग्रेनाइट है, कहाँ बेसाल्टिक है, कहाँ पर सेडिमेंट्री रॉक है, कहाँ मेटामॉर्फिक रॉक है, कहाँ पर कौन सा तत्व प्रेजेंट है आपका। तो ये लेयर जो है आप इनकी स्टडी करना किसमें आता है? जियोलॉजिकल सर्वे में आता है। सियाल, सीमा, नीफे, ये ध्यान देना। सियाल S I silica alumina, sial S I sima magnesium, N I nickel और एफ ई फेरस, ये तीन मेन लेयर होती हैं। तो नीफे होता है, इसी से कोर बना है। पृथ्वी का जो कोर है, पृथ्वी का जो कोर है डियर, वो कोर किससे बना हुआ है? वो कोर बना हुआ नीफे का। इस बात ध्यान दीजिएगा। माइनिंग सर्वे, तो माइनिंग सर्वे पता है एक्सकेवेशन के लिए होता है। और हीरे की खदान, सोने की खदान या फिर डीजल, पेट्रोल, कोयला जो है या फॉसिल्स जो हैं उनके पता कराने के लिए आपको माइनिंग सर्वे का यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। तो हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद प्रिंसिपल ऑफ सर्वे जो है आपका, प्रिंसिपल ऑफ सर्वे बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा गया है। प्रिंसिपल ऑफ सर्वे दो तरह से होता है, एक तो होता है होल टू, ये पॉइंट लिखा हुआ है इसको कर लीजिए होल टू पार्ट, एक होता है होल टू पार्ट और एक होता है by at least two point, by at least two point. Whole to part में क्या होता है कि हम किसी पर्टिकुलर, मान लीजिए कि पॉइंट ए से, बहुत सिंपल बता रहा हूँ, पॉइंट बी पे सर्वे करना है हमको, ये सर्वे फाइंड आउट, ये सर्वे करना है, ठीक है ना। तो हम क्या करते हैं कि with the help of, with the help of control point, ये कंट्रोल पॉइंट है, इनकी सहायता से हम लोग, ये कंट्रोल पॉइंट है, इन कंट्रोल पॉइंट्स के साथ हम लोग क्या करते हैं, पूरे एरिया कवर करते हैं। कंट्रोल पॉइंट क्या होते हैं कि जैसे स्टैंडर्ड पॉइंट, कंट्रोल पॉइंट आप कह सकते हैं कि जैसे कि आप जो आपके आसपास सरकारी डेटा है वो स्टैंडर्ड है, जैसे कि जिला मुख्यालय हो गया, रेलवे स्टेशन हो गया, हॉस्पिटल हो गया, सरकारी स्कूल हो गया, हैंडपंप हो गया, ये सब क्या होते हैं, कंट्रोल पॉइंट होते हैं। ये फिक्स होते हैं, इनका एंट्री जो होती है, इनकी जानकारी कहीं ना कहीं, इनका मीन सी लेवल, इनके समुद्र से ऊंचाई, इनकी दूरी, इनकी दिशा विशा सब कुछ कहीं ना कहीं मेंशन होती है सरकारी डेटा में। तो उन डेटा के साथ आप यूज़ करते हुए इन कंट्रोल पॉइंट का यूज़, ये कंट्रोल पॉइंट का यूज़ करते हुए आप सर्वे करते हैं, वो होता है होल टू पॉइंट, ठीक है ना, whole to part. Whole to part survey कैसे होता है? With the help of control point. ये बात ध्यान दीजिएगा, मेन प्रिंसिपल ऑफ सर्वे है। क्यों करते हैं इसको ऐसा? इसलिए करते हैं ताकि जो एरर है आपकी वो एलिमिनेट हो सकें, दूर हो सकें, या फिर उन्हें इकट्ठा होने से रोका जाए। To prevent To prevent accumulation of error. Accumulation मतलब होता है डियर इकट्ठा होना, ढेर लगना। तो एरर का ढेर लगने से रोकने के लिए accumulation, A double C U M U L A T I O N, accumulation, to prevent accumulation of error, मतलब इसका मतलब होता है ढेर लगना, ढेर लगने से रोकना, ये हमारा मेन मकसद होता है होल टू पार्ट का। पूछा गया है कि पार्ट टू होल क्यों नहीं करते, तो पार्ट टू होल इसलिए नहीं करते, खंड से संपूर्ण की ओर, और ये कैसा है, पूर्ण से संपूर्ण से खंड की ओर, ये कभी नहीं किया जाता, ध्यान देना इसको। ये वाला कभी भी हम लोग सर्वे नहीं करते पार्ट टू होल, क्योंकि इसमें गलतियां बहुत ज़्यादा होती हैं, जाना कहीं होता है पहुंच कहीं और जाते हैं आप, बट क्योंकि आपके पास पता ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर कंट्रोल पॉइंट नहीं होते, कंट्रोल पॉइंट नहीं है मतलब कि जो आपको रोक सके। आप पॉइंट ए से, आप पॉइंट ए से जब आपने सर्वे किया, इस पॉइंट तक अगर आप आए और आपने इससे देखा कि क्या वाकई हम हमारी डायरेक्शन सही है, आपने कहा सही है हमारी, तो आप आगे बढ़ेंगे। अगर इस पॉइंट से कंट्रोल पॉइंट को मैच कराया और ये मैच नहीं किया तो आप अपनी गलतियां सुधारेंगे। फिर यहाँ सही है, आप पहुँचने के बाद इस पॉइंट पे गए, यहाँ देखा, फिर इस पॉइंट पे गए, यहाँ देखा, फिर इसमें गए, ख़त्म कर दिया। तो कंट्रोल पॉइंट के साथ आप यहाँ चेक करते हैं। मान लीजिए जैसे कि मानो कि मुझे आ, बगल से, जैसे कि मतलब कोई शहर का नाम ले लेता हूँ, फॉर एग्जांपल जैसे दिल्ली है, ठीक है, जीटीबी नगर है, जीटीबी नगर से आपको जाना है मुखर्जी नगर की तरफ, तो आप ये देखना है कि भाई जीटीबी नगर से 200 मीटर की दूर पे एक चौराहा मिलता है और वहाँ पर एक सरकारी नल लगा हुआ है। आपने डिस्टेंस, आपने सर्वे किया और आपको 200 मीटर के बाद एक सरकारी हैंडपंप नहीं मिला राइट हैंड साइड, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं आपने गलती कर दी है। यही होते हैं कंट्रोल पॉइंट, ठीक है। एक तो ये हो गया इसमें कि कंट्रोल पॉइंट के साथ आपको सर्वे करना, जो कि होल टू पार्ट का पॉइंट है, होल टू पार्ट का प्रिंसिपल ऑफ सर्वे है। ये पॉइंट नहीं है, इसको आप कर दीजिएगा पार्ट, होल टू पार्ट, ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ सर्वे। अब by by at least two point, अब दो पॉइंट जो पहले से फिक्स हैं उनकी सहायता से तीसरा पॉइंट निर्धारित करना ही क्या होता है, प्रिंसिपल होता है सर्वे का। दो ही प्रिंसिपल होते हैं और कोई प्रिंसिपल नहीं होता। मान लीजिए पॉइंट आपका ए और बी अब पहले से फिक्स हैं, समझिए पहले से आपके विद्यमान है, फिक्स हैं, तो आप क्या करते हैं, आप with the help of set square, set square देखा होगा आपने, 90 डिग्री फिक्स करने के लिए इंस्ट्रूमेंट होता है जो ज्योमेट्री बॉक्स में पहले होता था आपका। 90 डिग्री डाल के आप पॉइंट सी को स्टेब्लिश कर सकते हैं यहाँ पर। एक तरीका तो ये हो गया, ये दो पॉइंट पहले से क्या है, फिक्स हैं, ए और बी ऑलरेडी फिक्स हैं, ठीक है। अब देखिए क्या कर सकते हैं, आप पॉइंट बी से कोई एंगल बना के भी पॉइंट सी को आप फिक्स कर सकते हैं। ये कॉन्सेप्ट कहाँ यूज करते हैं, कंपास में।
कंपास में कुछ डिग्री पे आप एक पॉइंट फिक्स कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ इससे। आप क्या कर सकते हैं, और दो पॉइंटों की सहायता से आप ये भी कर सकते हैं कि पॉइंट बी से भी अल्फा डाल दिया एंगल, और पॉइंट ए से भी डाल दिया बीटा। ये कॉन्सेप्ट कहाँ यूज होता है? ट्रावर्सिंग में। ट्रावर्सिंग में आप इसी तरह ही पॉइंट फिक्स करते हैं, ठीक है। और ये कॉन्सेप्ट कहाँ यूज होगा? आल्सो प्लेन टेबल में भी। प्लेन टेबल में भी आप क्या करते हैं, इस तरह का ओरिएंटेशन करके आप यूज कर सकते हैं। और क्या हो सकता है, आप इसमें एक तरीका और भी कर सकते हैं। दो पॉइंट फिक्स हैं आपके पास, ए और बी पहले से, तीसरा पॉइंट आपको क्या करना है, फिक्स करना है। तो आपने क्या किया कि आपने इस पॉइंट से एक आर चाप लगाया ऐसे बी से, और एक चाप लगाया कहाँ से, ए से। तो ये चाप लगा के पॉइंट सी को क्या हो गया, चाप मतलब क्या होता है, आर्क लगाना, चाप आर्क लगाया आपने कहाँ से, पॉइंट बी से पॉइंट ए से, और ये फिर पॉइंट फिक्स हो गया, दोनों को जोड़ दिया। ये कॉन्सेप्ट कहाँ यूज होता है, चेन में। चेन और टेप में आप यही करते हैं। तो ये देखा आपने कि दो पॉइंट पहले से फिक्स हैं, उसकी सहायता से आर्क मतलब चाप लगाकर, सेट स्क्वायर डाल के, कंपास का यूज़ करके, ट्रावर्सिंग का यूज़ करके भी आप थर्ड पॉइंट को स्टेब्लिश कर सकते हैं। This is the basic principle of survey, that is whole to part and by at least two measurement. ठीक है, और कोई डाउट हो मुझसे पूछ सकते हैं। इसमें कुछ क्वेश्चंस कराता हूँ मैं आपको। क्वेश्चंस देखिए यहाँ पर कुछ ये क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है। तो आपको सिंपल से बताएंगे। देखिए जियोडेटिक सर्वे में of the earth is consider as, कैसे करते हैं हम लोग, कर्व्ड, बहुत सिंपल है। तो जियोडेटिक सर्वे में कैसे लेते हैं, सर्फ सरफेस कर्व्ड लेते हैं, बताया मैंने अभी आपको। इसके बाद survey in which curvature earth is ignored. अब ऐसा सर्वे जिसमें कर्वेचर ऑफ अर्थ इग्नोर कर देते हैं तो वो क्या है, प्लेन सर्वे, क्योंकि यहाँ तो हम लोग काउंट करते हैं जियोडेटिक में। Plumb line, plumb bob line it to different place in plane surveying. Plane survey के केस में प्लम्ब लाइन क्या होती है बताइए। ये दो किसी पॉइंट पर, ये पॉइंट ए हो गया, ये पॉइंट बी हो गया, इन दो डिफरेंट पॉइंट पर, दो डिफरेंट प्लेस पर इन प्लेन सर्वे के केस में क्या होती हैं, स्ट्रेट लाइन होती हैं और समांतर होती हैं। तो आपने कहा पैरेलल टू ईच अदर। और cut at the centre of the earth कहाँ पे, सेंटर ऑफ द अर्थ के कट करना कहाँ होता है, ये ये होता है जियोडेटिक में, मैंने बताया आपको।
Okay, in geodetic surveying higher accuracy higher accuracy is achieved. अब जियोडेटिक सर्वे में आपको क्या करना है कि हायर एक्यूरेसी अगर आपको अचीव करनी है तो क्या करना पड़ेगा? अगर आपको हायर एक्यूरेसी अचीव करनी है तो डेफिनेटली आपको कर्वेचर को काउंट करना पड़ेगा। तो curvature of the earth is taken into account, ठीक है, उस केस में आपको कर्वेचर को काउंट करना पड़ेगा। तो ये आपके बेसिक ऑब्जेक्टिव थे। और एक ये है कि in order to determine natural feature, प्राकृतिक रूप से पता करना हो, क्या पता करना है कि कहाँ पर घाटी है, कहाँ नदी है, लेक, अदर ये सब चीज़ें, तो कौन सर्वे यूज़ करोगे? टोपोग्राफिकल सर्वे, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस आपके आते हैं जो कि बहुत बेसिक होते हैं, लेकिन गलत नहीं करना आपको। लेकिन नॉलेज आपकी जीरो टू हाई वाली होनी चाहिए, पता सब कुछ होना चाहिए आपको, ठीक है ना। ओके, तो आज के लिए लेक्चर ये था आपका, और इसमें मैंने आपको क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वे बताया है। अब जो नेक्स्ट और साथ में प्रिंसिपल ऑफ सर्वे बताया है, है ना। अब ये होने के बाद हम लोग मूव करेंगे थोड़ा सा इंस्ट्रूमेंट पर, अब like chain, tape, compass, levelling, ये सब पे। लेकिन उससे पहले हो सकता है कि आपको एक स्केल का ज़रूर नॉलेज होना चाहिए। तो जो नेक्स्ट लेक्चर होगा मेरा, वो आपको मैं स्केल के बारे में बताऊंगा कि स्केल कैसे आपको समझनी है। विथआउट स्केल मैप और प्लान बन नहीं सकते, तो मैप और प्लान बनाने के लिए आपको इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करना है, है ना। मैप और प्लान बनाने के लिए इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करना है, और without scale it is not possible. तो first of all you have to study about scale, scale क्या होती है। तो नेक्स्ट लेक्चर स्केल के ऊपर होगा और फिर हम लोग इंस्ट्रूमेंट पर मूव करेंगे। Okay dear, thank you so much.